इस मंदर को लेकर ये मानिता है कि यहां जो भी मननत दिल से मांगी जाती है वो पूरी होती है बड़े से बड़े सेलेब्रिटी भी इनके दर्शन पानी के लिए उत्सुत रहते हैं सिर्फ हमारे भारत में ही नहीं, पुरे विश्व में ये मंदर प्रसिद है भारत के सबसे संपन मंदिरों में से एक है सनातन धर्ण में भगवान श्री गनेश का बहुत महदर है प्रतियक में एकार्य से पूर इनका पूजन अनिवार्य है यूद तो श्री गनेश के भग दुन्या के हर कोणी में है लेकिन महाराष्ट में इनके तादा सबसे ज्यादा है महाराष्ट में श्री गनेश के आठ सिद एतिहासिक और पौरानिक स्थल है जो अश्ट विनायक के नाम से प्रसिद्ध है इसी क्रम में मुंबाई के प्रभावती इलाके का सिद्धी विनायक मंदर भारत के सबसे पूजने मंदरों में से एक है हाला कि इस मंदर की ना तो महाराष्ट के अश्ट विनायकों में गिंती होती है और ना ही सिद्ध टेक के सिद्धी विनायक से इसका कुई सब्बंद है लेकिन अश्ट विनायकों से अलग होते हुए भी इसकी महत्ता किसी सिथवीट से कम नहीं आम तोर पर बाई तरफ मुड़ी सूंड वाले गनिश प्रतिमा की ही प्रतिश्थापना और पूजा अर्चना करने का महत्में माना जाता है इसके बावजुद दाई और पूरे सूंद वाली गनपती की पुजा का भी अलग महत्व होता है दाईने और मुडी सूंद वाली गनिश पतिमाएं सिथ पीट की होती है और जो मॉंबई के सिध्य विनाय मंदर में गनेश जी की पृतिमा है उसकी सून्ट भी दाइय और ही है मुमबाई के सिध्ह विनाय की दूसरी विजेश्टा ये है कि वे चतुर भुजी विग्रा है उनके उपर वाले दाइय हाथ में कमल और बाइय हाथ में अंकुश है और नीचे के दाइय में हाथ में मोटियों की माला और बाय हाथ में मोदक से भरी कटोरी है गनपती के दोनों और उनकी दोनों पत्निया रिधी और सिधी मौजूर है मस्तक पर अपने पिता महादेव की समार एक तीसरा नीत्र और गले में एक सर्प लिपता है सिधी विनाइक का ये विग्र धाल फीट उंचा है और ये दो फीट चोड़ा है कहते हैं कि सिधी विनाइक अपने भक्तों की मनोकामना को तुरंत पूरा करते हैं दिवारों पर भक्त अपने मनोकामना लिखते हैं और मानते हैं कि सिध्य विनाइक जी उन्हें पढ़कर तुरत उनके मनोकामना पूरा करते हैं भक्त ये भी मानते हैं कि मुशिका भी उनके मनोकामना को सिध्य सिध्य विनाइक जी के पास पहुंचाती है तो उसके कानू में भी अपने मनुकामना को जगाते हैं 1991 में महराष्ट सरकार ने इस मंदर के निर्मान के लिए 20,000 वर्ग फीट की जमीन प्रगान की इस मंदर की इमारत पांच मंदला है जिसमें प्रवचन ग्रह, गनेश संक्राले वा गनेश पीट के अलावा दूसरे मंदल पर अस्पिताल भी है जहां रोग्यों की मुफ्त चिकित्सा की जाती है इसी मंदल पर रसोई घर है, जहां से एक लिफ्ट सीधे गर्भगर में आती है मंदर के उपरी मंदल पर यहां के पुजारियों के रहने की व्यवस्था की गई है मंदर इस तरह बनाया गया है ताकि अधिक से अधिक भक्त, सभाव अंडप और ग्यालोजी से ही दर्शन कर सकते हैं गर्भगर के चबूतरे पर स्वर्ण शिखर है और गर्भगर के तीन दर्वाजे हैं जन पर अश्ट विनायक, अश्ट लक्ष्मी और दशावतार की आकरितियां चित्रत हैं कहते हैं कि असली मंदर बहुत छोटा था करीब 6-6 फीद जिसे 1801 में लक्षमन विठु पाटल ने दियोबाई पाटल के सूचना पर निर्मान किया था दियोबाई पाटल अमीर परिवार सेथी पर बेवलाद थी दूसरे कथन के हिसाब से यह सिथी विनायक जिस वयंभू है जो इसी इलाके में मंदरा पेड़ पर रामकृष्ण जम्वेकर महाराग जी को मिला था उसके पाट इस मंदर का कई बार रिकंस्ट्रक्शन हुआ एक बार जमीन से हनुमान जी की मूर्ति मिनी तो उसे भी टेंपल कॉंपलिक्स में ही शामिल कर दिया